Good evening, brothers and sisters. Welcome to the Bible study hour of LifeSpring Assembly of God.
और आज की शाम आप सबका मैं स्वागत और अभिवादन करता हूँ LifeSpring Assembly कलीसिया के इस बाइबल अध्ययन के समय में।
This is looking into God's unchanging word for our spiritual growth and usefulness.
और ये वो समय होगा जब हम परमेश्वर के वचन की ओर देखेंगे, उस पर अध्ययन करेंगे हमारी आत्मिक बढ़त और ज्ञान के लिए,
And not only just for knowledge, but for us to become useful.
और ना केवल ज्ञान के लिए लेकिन ताकि हम उसके राज्य में उपयोग होने पाए।
Remember, the purpose of God's word always is to transform us, to change us.
और याद रखिए, परमेश्वर के वचन का उद्देश्य यही है कि वो हमें परिवर्तित करता चला जाए, बदलता चला जाए।
Uh, remember, we have been looking into uh, 1 Corinthians chapter 9.
और याद रखिए, हम पहला कुरिन्थियों उसके नवे अध्याय की ओर अपने मनन को रखे हुए हैं।
Our present consideration is from verse 24 till the end of that chapter, that is 24 to 27.
और पहला कुरिन्थियों नवा अध्याय चौबीसवें वचन से लेकर सत्ताईसवें वचन तक।
Now, last week, last Wednesday, we, uh, we saw that Paul is comparing Christian life to an athlete, uh, to a race, to a runner,
और पिछले हफ्ते के हमारे मनन में हमने देखा कि किस प्रकार से पौलुस मसीही जीवन को एक मसीही दौड़ के रूप में तुलना करता है
and uh, how an athlete has to practice and discipline himself, very go through very strict disciplinary actions.
और कैसे एक धावक को, एक दौड़ने वाले को बड़े अनुशासन से, कई सारे अभ्यासों से होकर के निकलना पड़ता है।
And uh, uh, that is, now today, uh, the, a second example Paul uses is of a boxer. A Christian life is a boxer's life.
और आज के मनन के लिए हम देखेंगे उस दूसरे उदाहरण की ओर जिसमें पौलुस बात करता है, मसीही दौड़ या मसीही जीवन की तुलना करता है एक मुक्केबाज से।
Uh, that means a Christian believer is like a boxer.
और इसका मतलब है एक मसीही विश्वासी मुक्केबाज के समान है।
He knows where the ring is.
वो जानता है कि वो रिंग, वो जगह, वो स्थान कहाँ है,
Uh, he knows his opponent.
और वो अपने शत्रु को भी जानता है,
And therefore he does not beat the air,
और इसलिए वो हवा में मुक्के नहीं चलाता,
who sometimes misses his target.
और कई ताकि कई बार अपने लक्ष्य से चूक जाए,
He is not just swinging wildly, hoping to hit his target.
और वो कोई हवा में पागलों की समान अपने मुक्के नहीं चला रहा कि किसी तरह वो अपने सामने वाले को वो मार सके।
And uh, he does not walk out of the ring in the middle of the boxing fight.
और याद रखिए, उस लड़ाई के दौरान वो अचानक बीच से वो लड़ाई करते करते बाहर नहीं निकल आता,
He stays in and fights.
वो अंदर ही बना रहता है और लड़ता रहता है,
He does not glance away.
और वो कहीं इधर उधर देखता या भागता नहीं।
He keeps his eyes on the target.
वो अपने नजरों को अपने लक्ष्य की ओर रखता है
His punches are marked and planned well, controlled and accurate.
और उसके मुक्के की मुक्कों को वो योजना अनुसार और लक्ष्य अनुसार वो चलाता है।
In the same way, a Christian knows he is in a spiritual warfare.
और इसी तरीके से और एक मसीही भी जानता है कि वो एक आत्मिक युद्ध लड़ रहा है और इसलिए
Therefore, he is fighting to, to, to conquer.
और वो लड़ रहा है ताकि जयवंत बने, ताकि विजयी बने।
Nobody goes out into the ring of a boxing ring, uh, you know, uh, with a view of uh, a defeat.
और कोई भी वो मुक्केबाजी करने के लिए उस रिंग में इसलिए नहीं उतरता इस बात को ध्यान में रखते हुए कि वो हार जाएगा।
Uh, uh, but in our case,
लेकिन हमारी परिस्थिति में
a, a Christian is fighting a spiritual battle.
एक मसीही आत्मिक लड़ाई को लड़ रहा है
His aim is always to conquer the enemy
और उसका, उसका लक्ष्य हमेशा यही है कि वो किसी रीति से शत्रु पर विजय पाले
and to win the incorruptible eternal prize.
और वो उस अनंत पुरस्कार को प्राप्त करे जिस कोई जिसमें किसी भी प्रकार की अशुद्धता या भ्रष्टता नहीं।
Remember, an earthly athlete in the Olympics or a boxer in the same game,
याद रखिए, पृथ्वी पर एक जब ओलंपिक का खेल होता था और कोई धावक या मुक्केबाज उसमें खेलता था
they are competing in order to win a, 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 a wreath that will fade away and that will lose its value.
और वो उस पुरस्कार के लिए लड़ रहे होते थे या लक्ष्य में दौड़ते थे कि वो एक फूलों का ताज जो उनके सर पर रखा जाएगा, जो सूख जाएगा कुछ समय बाद और नष्ट हो जाएगा।
But the prize that a Christian has in view is an eternal, unfading crown of gold.
लेकिन एक मसीही का पुरस्कार या तोहफा जो उसका लक्ष्य के उस पार इंतजार कर रहा है, वो है अनंत जीवन का मुकुट या वो ताज।
Let us look into two, three verses.
और आइए दो तीन वचनों की ओर हम देखेंगे।
2 Corinthians chapter 10, verse 4.
दूसरा कुरिन्थियों
Chapter 10, verse 4.
दूसरा कुरिन्थियों की पत्री उसका दसवां अध्याय चौथा वचन,
Here it says, For the weapons of our warfare are not of the flesh, but have divine power to destroy strongholds.
क्योंकि हमारी लड़ाई के हथियार शारीरिक नहीं पर गढ़ों को ढा देने के लिए परमेश्वर के द्वारा सामर्थ्य हैं।
And then let us look into Ephesians chapter 6.
और उसके पश्चात इफिसियों की पत्री छठा अध्याय
Ephesians chapter 6, uh, verse 12 says,
और उसके बारहवें वचन में इस प्रकार लिखा है,
And uh, for we do not wrestle against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the cosmic powers over this present darkness, against the spiritual forces of evil in the heavenly places.
क्योंकि हमारा यह मल्ल युद्ध लहू और मांस से नहीं परंतु प्रधानों से और अधिकारियों से और इस संसार के अंधकार के हकीमों से और उस दुष्टता की आत्मिक आत्मिक सेनाओं से है जो आकाश में है।
And my friends, there is one thing very important I want to tell you.
और मेरे मित्रों, एक बहुत महत्वपूर्ण बात है जो मैं आपको बताना चाहता हूं।
Our enemy is invisible,
हमारा शत्रु अदृश्य है,
but the enemy is a real enemy, enemy, powerful.
लेकिन हमारा शत्रु वास्तविक शत्रु है और जो शक्तिशाली है,
And therefore, uh, he is a spiritual enemy.
और इसलिए याद रखिए वो आत्मिक शत्रु है।
And so we are fighting a spiritual powers.
और इसलिए हम उन आत्मिक आ, आ, शक्तियों के विरुद्ध लड़ रहे हैं।
And, uh, also, um, uh, the weapons, the weapons also are invisible.
और साथ ही साथ वो हथियार जिनसे हम लड़ते हैं वो भी अदृश्य हैं,
And, uh, but they are real powerful weapons against the invisible evil forces.
लेकिन वो सच में शक्तिशाली हथियार हैं और सामर्थ्य हथियार हैं उन दुष्ट की शक्तियों के विरुद्ध।
Then let us turn to 1 Timothy
उसके पश्चात आइए हम पहला तीमुथियुस की पत्री
chapter 6, verse 12.
छठा अध्याय बारहवां वचन,
Verse 12 of the 6th chapter says, Fight the good fight of the faith. Take hold of the eternal life to which you were called and about which you made the good confession in the presence of many witnesses.
विश्वास की अच्छी कुश्ती लड़ और उस अनंत जीवन को धर ले जिसके लिए तू बुलाया गया और बहुत से गवाहों के सामने अच्छा अंगीकार किया था।
These verses It makes it very, very clear to us that we as Christians are engaged in a spiritual battle with the demonic powers of darkness.
और ये वचन इस बार को बड़ा स्पष्ट रीति से साबित कर देते हैं कि हम आत्मिक रीति से या आत्मिक आयाम में उन दुष्ट शक, उस दुष्ट की शक्तियों के विरुद्ध लड़ रहे हैं।
This is something that many people are not even aware of it.
और ये ऐसी बातें हैं जिसके विषय में कुछ लोगों को कोई बात कुछ पता भी नहीं,
And they are easily lured into temptation.
और बड़ी आसानी से वो परीक्षाओं में पड़ जाते हैं।
And many believers, born again believers, are falling into those temptations.
और कई बार कई सारे नया जन्म पाए हुए विश्वासी भी इन्हीं प्रकार की परीक्षाओं में पड़ जाते हैं।
They don't realize that they need to be very careful
वो इस बात को नहीं समझते कि उन्हें बड़ा सावधानी बरतना है,
because we are engaged in a spiritual warfare.
क्योंकि हम एक आत्मिक मल युद्ध में लगे हुए हैं
And that warfare, my friends, is real.
और ये मल युद्ध हमारा वास्तविक है।
Many have fallen in the past.
और कई सारे भूत में गिर चुके हैं
Many are even now falling away from the faith.
और कई सारे अभी भी विश्वास से गिर रहे हैं
And the people of God are growing cold in their love.
और परमेश्वर के लोग उन अपने प्रेम में ठंडे पड़ते जा रहे हैं।
What is happening?
क्या हो रहा है?
These we think are harmless, and, and yet we are trapped into these kind of thing and drawn away from our relationship with the Lord.
और हमें ये लगता है ये सारी बातें कुछ नुकसानदेह नहीं हैं और इसी रीति से हम धीरे-धीरे इनके सिकंजे में फंस जाते हैं।
In verse 27, 1 Corinthians 9:27,
और सत्ताईसवें वचन में, पहला कुरिन्थियों नवा अध्याय सत्ताईसवां वचन,
and uh, but I discipline my body and keep it under control.
परंतु मैं अपनी देह को मारता कूटता हूं और वश में लाता हूं।
A Christian is not to be controlled by his body.
याद रखिए, एक मसीही को अपने शरीर के द्वारा नियंत्रित नहीं किया जाना चाहिए, लेकिन दूसरे हाथ पर
On the other hand, a Christian is someone who takes control of his body.
एक मसीही तो ऐसा है जो अपनी देह का नियंत्रण लेता है,
So instead of body controlling your feelings,
और इसकी बजाय कि ये देह आपको और आपकी भावनाओं को नियंत्रित करे,
you must keep the body under your control.
आपको अपने नियंत्रण में उस देह को रखना है।
And how?
कैसे?
By denying the body whatever it craves.
और ताकि ये दिखाते हुए या इस बात का तिरस्कार करते हुए उन सारी बातों का जिसके प्रति ये देह लालसा रखती है।
You know, the body craves for enjoyment and pleasures.
और याद रखिए, देह तो लालसाओं के प्रति और वो उत्तेजनाओं के प्रति लालसा रखती है।
And you know, s- don't make the mistake of thinking that there is no pleasure in sin.
और याद रखिए, इस बात की गलती आप ना करें ये सोचते हुए कि पाप में कोई मज़ा नहीं आता, लेकिन पाप में तो बड़ा आनंद है।
There is lot of pleasures. But the problem is, these pleasures last only for a few seconds.
लेकिन समस्या ये है, ये जो आनंद है ये कुछ समय के लिए ही रहता है,
It's, it fades away, it, it breaks away suddenly.
लेकिन ये अचानक से खत्म हो जाता है।
But for these few moments of pleasure,
लेकिन इस कुछ आनंद के समय के लिए
don't lose your eternal life.
अपने अनंत जीवन को ना खोएं।
You know, it is, it is tough at first
ये थोड़ा सा कठिन है पहले हाथ पर
to bring your body under your control
कि आप अपनी देह को अपने नियंत्रण में ले आए।
is not easy.
यह आसान नहीं है।
It looks very tough,
ये दिखने में तो बड़ा कठोर है, कठिन है,
but you cannot give that fight up.
लेकिन आप इस लड़ाई में हार नहीं मान सकते।
But one can do it by not giving in
लेकिन एक इसे कर सकता है ताकि इस बात में वो हार ना माने।
and say, well, what can I do?
और मैं क्या कर सकता हूं?
I And the power is, the truth is, there is pleasure in sin,
सच्चाई तो ये है कि पाप में आनंद मिलता है,
but the pleasure is only short lived.
लेकिन ये आनंद बहुत कम समय का है
And the rest of your life, you will be left guilty.
और अपने बचे हुए जीवन में आप दोष के संग जिएंगे।
You know, refuse to give in by not doing what the body is crying for.
इसलिए हमें उन सारी बातों के प्रति ना करना है जिसको करने के लिए हमारा देह हमें उत्तेजित करता है।
Listen to this, this is important.
और ये महत्वपूर्ण है, इसे सुनिए।
And no matter what the pain is,
और ये मायने नहीं रखता कि आपका दर्द कैसा और या कौन सा है,
don't hold back your fight.
अपनी लड़ाई से आप पीछे ना हटें
Don't give in to the body's dictate.
और अपनी देह के उत्तेजनाओं में खुद को ना दें।
Be careful, my brothers and sisters,
मेरे भाइयों और बहनों, सावधान बने रहें।
and my children, boys and girls, be careful.
और मेरे बच्चों और लड़के और लड़कियों, ध्यान पूर्वक बने रहें,
The devil is out there to trap God's people.
क्योंकि वो शैतान तो इस संसार में है कि किसी रीति से लोगों को, परमेश्वर के लोगों को सिकंजे में फंसाए।
You know, in a few days or weeks' time,
और कुछ हफ्तों में, कुछ दिनों में या कुछ हफ्तों के समय में
The most glorious thing happens.
सबसे महिमामय बात होगी,
The body is conquered, brought under control if you don't give up.
इस देह के ऊपर विजय पा ली जाएगी और नियंत्रण में ले आए, ले आई जाएगी ये देह, अगर आप हार ना माने।
Initially, it is tough
और शुरुआत में तो ये मुश्किल होगा
and you are almost ready to give up.
और आप तो तैयार हैं कि हार मान लें, लेकिन हार ना माने,
But don't give up. By giving up, you are giving in.
क्योंकि हार मानने के द्वारा आप उन लालसाओं में खुद को दे रहे हैं।
Stay in that fight.
उस लड़ाई में बने रहें, लेकिन बहुत जल्द कुछ दिनों के समय में
But very soon, in a few days' time, you will find that you are a conqueror.
आप इस बात को पहचानेंगे और जानेंगे कि आप एक लड़ावक हैं या एक लड़ने वाले व्यक्ति हैं।
God meant his people to be more than conquerors.
और परमेश्वर तो ये चाहता है कि उसके लोग जयवंत से भी बढ़कर के हों।
And uh, the world class athletes and exercisers know it and they do it.
और जो बड़े विश्व स्तर से जो बहुत प्रसिद्ध धावक हैं या खेल खेलने खिलाड़ी हैं, वो इस बात को जानते हैं और ऐसा ही करते हैं।
When they start, it is tough.
जब वो शुरू करते हैं वो अस-, मुश्किल होता है
And many even give up.
और कई हार मान लेते हैं।
The discipline of the body
और उस शरीर का अनुशासन
and disciplining yourself is not easy.
और खुद को अनुशासित करना ये आसान नहीं है।
It is only tough people can conquer the, the, the enemy and overcome.
सिर्फ, सिर्फ मजबूत लोग ही दुश्मन को, शत्रु को हराकर उस पर विजय पा सकते हैं।
So always remember, a man who is in the, in, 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 in the race, in the running,
और इसलिए हमेशा याद रखिए, और इसलिए एक मनुष्य जो रे या दौड़ में है
has to be a tough man.
उसे एक मजबूत व्यक्ति होना है।
What the world sees is only, only, only uh, a few minutes or half an hour or one hour.
वो जो संसार देखता है वो तो सिर्फ कुछ मिनटों के लिए, कुछ क्षणों के लिए या कुछ घंटों के लिए, लेकिन उसके लिए
But for that, a tough athlete will practice more, two years, three years until the next Olympic.
एक मजबूत धावक एक साल, दो साल, तीन साल नियंत्रण प्र-, प्रशिक्षण करता रहेगा जब तक अगला ओलंपिक का खेल ना आए या किसी भी खेल, खेल के लिए।
For any game, that is a kind of exercise that you need.
इस प्रकार का अभ्यास आपको करना है।
And so many begin, but they fall off, they give up.
और कई सारे शुरुआत तो करते हैं लेकिन वो हार मान लेते हैं,
But they cannot stand the toughness of the practice.
लेकिन वो इस अभ्यास की जो कठोरता है और मेहनत है उसके लिए काम नहीं कर पाते।
Therefore, a Christian believer has no excuse for not bringing his body under his control.
और इसलिए एक मसीही विश्वासी के पास कोई भी बहाना नहीं है कि वो ये बहाना दे करके ये कह सके कि मैं अपनी देह को अपने नियंत्रण में नहीं ला सकता।
A man of the world can do it.
एक सांसारिक मनुष्य तो ये कर सकता है।
For what?
किस लिए?
For a reward that will not last eternally.
एक ऐसे वरदान या तोहफे के लिए जो अनंत तक नहीं रहेगा।
They will, they are willing to pay any price.
वो किसी भी दाम को चुकाने के लिए तैयार हैं।
And a Christian, therefore, has no excuse for not disciplining his body
और इसलिए एक मसीही का अपने पास कोई भी ये बहाना नहीं है देने के लिए कि क्यों वो अपने जीवन, मसीही जीवन को अनुशासित नहीं कर सकता
and, the, and conquer the body's cravings for pleasures and enjoyment.
और कैसे वो ब-, अपनी देह को नियंत्रण में नहीं कर सकता है वो सांसारिक उत्तेजनाओं, लालसाओं को पूरा करने के लिए,
Just for a few seconds or few minutes enjoyment.
क्योंकि कुछ समय के उस आनंद के लिए
He loses his self-control
वो अपने आत्मनियंत्रण को खोता है
and he give up his discipline
और वो अपने अनुशासन से हार मान लेता है
and he falls into temptation
और वो परीक्षाओं में पड़ता है
and then leave the rest of his life guilty.
और अपना पूरा जीवन भर दोष के संग जीता है।
You know, there's a word in boxing,
आ, एक वचन है आ, मुक्केबाजी में, हवा में चलाना, मुक्कों को चलाना,
beating the air, beat. It means bruise to keep under, bruises.
इसका मतलब है कि जो रख रखाव या जो खरोचे आते हैं उनको अंदर बनाए रखना।
Paul says he literally beats back his body with its cravings.
पौलुस कहता है कि पौलुस अपने शरीर को मारता और कूटता है ताकि वो उसकी लालसाओं को मार सके।
For what?
किस लिए?
In order to bring it to subjection.
ताकि वो अपनी देह को अपने अधीन कर सके,
To lead about as a slave.
ताकि वो एक दास के समान उसके, उसके अधीन रहे।
And let us turn to some passages here.
आइए कुछ वचनों को हम देखें।
Luke chapter 9, verse 23.
लूका रचित सुसमाचार उसका नवा वचन और तेईसवां अध्याय।
9:23, and he said to all, if anyone would come after me, let him deny himself and take up his cross daily and follow me.
उसने सबसे कहा, यदि कोई मेरे पीछे आना चाहे तो अपने आप से इनकार करे और प्रतिदिन अपना क्रूस उठाए हुए मेरे पीछे हो ले।
Is it easy?
क्या यह आसान है?
What does it mean to take up your cross?
इसका क्या मतलब है कि हम अपना क्रूस उठा करके चलें?
It means you must see yourselves on the cross
इसका मतलब यह है कि आपको अपने आप को उस क्रूस पर देखना है, प्रभु यीशु मसीह के व्यक्तित्व में
in the person of Jesus. You must see yourself.
आपको अपने आप को देखना है
And then you must consider yourself to be crucified
और आपको अपने आप को उस क्रूस पर चढ़ा हुआ देखना है और खुद को मरा हुआ।
and dead. That's why Apostle Paul says, it's no longer I am crucified with Christ.
इसीलिए पौलुस प्रेरित कहता है कि मैं क्रूस पर प्रभु यीशु मसीह के संग चढ़ा दिया गया हूं।
It is no longer I who lives, but Christ lives in me.
अब मैं नहीं जीता, लेकिन प्रभु यीशु मसीह मुझ में जीता है।
And then chapter 21 of Luke,
उसके बाद लूका रचित सुसमाचार उसका 21वां अध्याय उसका 34वां वचन,
verse 34. Luke 21, 34. It says here, but watch yourselves, lest your hearts be weighed down with dissipation and drunkenness and cares of this life, and that day come upon you suddenly like a trap.
इसलिए सावधान रहो, ऐसा ना हो कि तुम्हारे मन खुमार और मतवालेपन और इस जीवन की चिंताओं से सुस्त हो जाएं और वह दिन तुम पर फंदे के समान अचानक आ पड़े।
Which is the day he is, he is talking about.
और किस दिन के बारे में ये बात हो रही है?
The day of the Lord.
वो परमेश्वर के दिन के विषय में।
Suddenly the Lord will come,
अचानक से परमेश्वर का आगमन होगा और आप तैयार भी नहीं होंगे,
and you are not even prepared because you have been busy
क्योंकि आप तो व्यस्त हैं
gazing upon so many objects in the world attractive.
और जो संसार की अलग-अलग वस्तुएं हैं जो बड़ी आकर्षित लगती हैं उनकी ओर आपका मन लगा हुआ है।
Let's be careful, my brothers and sisters.
मेरे भाइयों और बहनों, हम सावधानी बनाएं।
Romans chapter 13, verse 14.
रोमियो की पत्री 13वां अध्याय 14वां वचन।
It says here, Romans 13, 14.
रोमियो की पत्री 13 अध्याय 14वां वचन,
Says here, 13, 14. But put on the Lord Jesus Christ and make no provision for the flesh to gratify its desires.
वरन प्रभु यीशु मसीह को पहन लो और शरीर की अभिलाषाओं को पूरा करने का उपाय ना करो।
You see, look at the danger.
और यहाँ पर उस खतरे को देखिए।
And if we do not have the Lord Jesus Christ Himself as our armor,
और अगर हम प्रभु यीशु मसीह को अपने कवच के रूप में नहीं ला पाते हैं,
you know, Ephesians chapter 6, uh, Paul talks about the putting on of the whole armor.
और इफिसियों की पत्री छठे अध्याय में पौलुस बात करता है किस प्रकार से हमें पूरी रीति से यीशु मसीह को पहन लेना है।
If you study every item, every part of uh, this armor,
और अगर आप पढ़ेंगे इस सुरक्षा कवच के विषय में, उसके हर एक अंग के विषय में,
you will find out it is the Lord Jesus Christ.
तब आप इस बात को पहचानेंगे ये तो खुद प्रभु यीशु मसीह है।
And we cannot be without putting on Christ. Put, uh, we need to be in the Lord Jesus Christ every moment.
हमें तो हर क्षण प्रभु यीशु मसीह में बने रहना है।
Galatians chapter 5,
और गलातियों की पत्री उसका पांचवा अध्याय, पांचवा अध्याय, गलातियों की पत्री पांचवा अध्याय सोलहवां वचन।
5:16. But I say, walk by the Spirit, and you will not gratify the desires of the flesh.
पर मैं कहता हूँ आत्मा के अनुसार चलो तो तुम शरीर की लालसा किसी रीति से पूरी ना करोगे।
Walk by the Spirit.
आत्मा से चलो,
That is the key.
और यही वो चाबी, वो कुंजी है।
Hallelujah.
Hallelujah.
We thank God for all the provisions God has mercifully provided for us. Now it is for us to take make use of these provisions and apply them in our life.
और हम परमेश्वर का धन्यवाद करते हैं उन सारे मुहैया, उन तरीकों के लिए जो उसने हमारे लिए मुहैया कराए हैं, और अब इन्हें हमें अपने जीवन में प्रयोग करना है।
Now, again, going back to 1 Corinthians chapter 9,
उसके बाद फिर से हम वापस लौटेंगे पहला कुरिन्थियों उसका नवा अध्याय
look at verse 27.
और सत्ताईसवें वचन की ओर हम देखें।
But I discipline my body and keep it under control.
परंतु मैं अपनी देह को मारता कूटता और वश में लाता हूँ।
And the second part says, lest after preaching to others, I myself should not be disqualified.
और और इसी वचन का दूसरा भाग कहता है, ऐसा ना हो कि औरों को प्रचार करके मैं आप ही किसी रीति से निकम्मा ठहरूं।
Now, Paul was concerned that his life measured up to his preaching.
और पौलुस इस बात को चिंता करता था कि क्या उसका जीवन उसके प्रचार के अनुसार है।
There are two things, and then we will conclude.
और दो बातें हैं, उसके पश्चात हम समाप्त करेंगे।
Paul feared that he may fail to live what he preached.
पौलुस के पास ये डर था कि क्या कि वो असफल हो सकता है उन बातों के अनुसार जीने के जिसका प्रचार वो करता है।
Your life itself speaks louder than your words.
आपका जीवन आपके शब्दों से कहीं ज्यादा बोलता है।
The second thing is, Paul knew the Lord would not tolerate false profession.
दूसरी बात, और पौलुस जानता था कि परमेश्वर झूठे व्यवसायों को या कामों को बिल्कुल सहेगा नहीं,
God will not tolerate the hypocrisy.
और परमेश्वर उस पाखंड को भी नहीं सहेगा।
So it is absolutely necessary
और इसलिए ये बड़ा महत्वपूर्ण है
to live what one preaches.
कि हम वैसा ही जिएं जैसा प्रचार करते हैं।
That's why I always pray.
और इसलिए मैं हमेशा प्रार्थना करता हूं।
I know my limitation.
मैं अपनी सीमा को जानता हूं, मैं अपनी कमजोरियों को जानता हूं,
I know my weaknesses. I know I am I'm not exempted from temptation.
और मैं जानता हूं कि मैं भी परीक्षाओं से बच नहीं सकता,
And so I always pray, Lord, let my life be my message and my message be my life.
और इसलिए मैं हमेशा प्रार्थना करता हूं। और मैं इसीलिए यही प्रार्थना करता हूं, परमेश्वर होने दे मेरा जीवन मेरा संदेश और मेरा संदेश मेरा जीवन बन जाए।
And so that's why it is absolutely necessary, because people watch us
और इसीलिए बड़ा महत्वपूर्ण है क्योंकि लोग हमें देखते हैं और वो हमें मापते हैं
and they measure us and they judge us.
और वो हमारा न्याय करते हैं।
They not only listen to our messages,
और ना केवल वो हमारे संदेशों को सुनते हैं,
but then they also watch our life.
लेकिन वो हमारे जीवनों को भी देखते हैं।
It is, it is, it is absolutely necessary
और इसलिए बड़ा महत्वपूर्ण है कि हम सावधानी बरतें।
that we be careful. We are big professors.
हमारे पास बड़े-बड़े शिक्षक, प्रोफेसर्स हैं।
No, no, we, we profess, we profess ourselves.
हम इस बात अपने विषय में बड़ी-बड़ी बातें करते हैं,
But how about the practice?
लेकिन उसके उन बातों के प्रति अभ्यास करने के विषय में क्या करें,
That's what people want to see.
क्योंकि इन्हीं बातों को लोग देखना चाहते हैं।
Now let us read Romans chapter 2.
और आइए अब हम रोमियो की पत्री उसके दूसरे अध्याय को पढ़ें,
Romans chapter 2, verses 21 to 24.
इक्कीसवें वचन से लेकर के चौबीसवें वचन तक।
You then who teach others, do you not teach yourself? While you preach against, uh, stealing, do you steal? You who say that one must not commit adultery, do you commit adultery? You who abhor idols, do you rob temples? You who boast in the law, dishonor God by breaking the law.
For as it is written, the name of God is blasphemed among the Gentiles because of you.
अतः क्या तू दूसरों को सिखाता है, अपने आप को नहीं सिखाता? क्या तू जो चोरी ना करने का उपदेश देता है, आप ही चोरी करता है? तू जो कहता है व्यभिचार ना करना, क्या आप ही व्यभिचार करता है? तू जो मूर्तों से घृणा करता है, तो क्या आप ही मंदिरों में से को लूटता है? तू जो व्यवस्था के विषय में घमंड करता है, क्या व्यवस्था ना मानकर परमेश्वर का अनादर करता है? क्योंकि तुम्हारे कारण अन्य जातियों में परमेश्वर के नाम की निंदा की जाती है, जैसा लिखा भी है।
I encourage all of you to take note of this reference, Romans 2 21 to 24, and go home and read it again carefully.
मैं चाहता हूं कि मैं चाहता हूं कि आप सब इस वचन को ध्यानपूर्वक लिख लें। रोमियो की पत्री दूसरा अध्याय इक्कीसवें वचन से लेकर चौबीसवें वचन तक, और ध्यानपूर्वक फिर से दोबारा पढ़ें।
The great, the great responsibility laid upon us as Christians.
और वो बड़ी जिम्मेदारी जो मसीह होने के नाते हमारे हमें सौंपी गई है।
Uh, in Matthew's Gospel, chapter 7, verse 21,
और मत्ती रचित सुसमाचार उसका सातवां अध्याय इक्कीसवां वचन,
Jesus' own words.
यीशु के अपने शब्दों में,
Not everyone who says to me, Lord, Lord, will enter the kingdom of heaven, but the one who does the will of my Father who is in heaven.
जो मुझसे हे प्रभु हे प्रभु कहता है, उनमें से हर एक स्वर्ग के राज्य में प्रवेश ना करेगा, परंतु वही जो मेरे स्वर्गीय पिता की इच्छा पर चलता है।
What does Paul here means?
और यहाँ पर पौलुस का क्या मतलब है?
Paul here means exactly what it says.
और पौलुस का मतलब वही है जो यहाँ पर लिखा है।
We need to be careful how we live.
हमें बड़ा सावधानी बरतना है कि हम कैसे जीते हैं,
Anyone can, anyone can come to Jesus and call him, address him as Lord, Lord, Lord.
क्योंकि कोई भी यीशु मसीह के पास आकर उसे इस प्रकार कह सकता है, हे प्रभु हे प्रभु हे प्रभु।
But that doesn't convince God that you really love him.
लेकिन इस बात से यह नहीं साबित होता या परमेश्वर को नहीं पता चलता है कि आप सच में उससे प्रेम करते हैं।
Who is worthy for the kingdom of God?
कौन योग्य है परमेश्वर के राज्य के?
Not everyone who goes to church
वो हर एक नहीं जो कलीसिया जाता है,
and everyone who calls Jesus Lord, Lord, Lord.
और हर एक वो जन जो उसे प्रभु प्रभु कहकर के बुलाता है।
But Paul says, it is everyone who does the Father's will.
लेकिन पौलुस कहता है, लेकिन हर एक वो जन जो परमेश्वर की इच्छा को पूरा करता है।
We can profess to be a Christian,
और हम इस बात को मुंह से बोल तो सकते हैं कि हम मसीह हैं, क्या हम सच में लेकिन मसीह हैं?
but are we really? God needs to know
और परमेश्वर इस बात को, परमेश्वर को इस बात को जानना अनिवार्य है
that you are worthy.
कि आप योग्य हैं।
And what makes you worthy?
और कौन सी बात आपको योग्य ठहराती है?
Your obedience.
आपकी आज्ञाकारिता, परमेश्वर के वचन के प्रति आज्ञाकारिता, परमेश्वर की आज्ञाओं के प्रति आज्ञाकारिता, परमेश्वर की इच्छा अनुसार आज्ञाकारी।
Obedience to God's word. Obedience to God's commandment. Obedience to God's will. It is your obedience that is going to qualify you for the kingdom of God.
यह आपकी आज्ञाकारिता है जो आपको योग्य बनाएगी परमेश्वर के राज्य की।
Oh, blessed Lord, thank you for the Holy Spirit.
हे हमारे धन्य परमेश्वर, हम धन्यवाद करते हैं तेरे पवित्र आत्मा के लिए।
You sent the Holy Spirit to us
तूने इस पवित्र आत्मा को हमारे लिए भेजा है,
because you knew before that eh, from eternity past that the believers
क्योंकि तू जान,
need the grace of God
क्योंकि तू इस बात को जानता था कि विश्वासियों को परमेश्वर के अनुग्रह की आवश्यकता है और पवित्र आत्मा के सामर्थ्य की।
and the power of the Holy Spirit. So, Lord, we want to be filled with that Holy Spirit
और इसलिए परमेश्वर हम इस पवित्र आत्मा से भरे हुआ होना चाहते हैं और पवित्र आत्मा के द्वारा नियंत्रित किया जाना चाहते हैं,
and controlled by the Holy Spirit so that we may live and walk in the Spirit
ताकि हम जिएं और तेरी पवित्र आत्मा में चलने पाएं और जयवंत जीवन का अनुभव करें।
and enjoy victory. In Jesus' name, Amen.
यीशु के नाम में आमीन।
God bless you.
परमेश्वर आप सबको आशीष दे।
This is your lesson for the next one week.
और ये आपका अध्ययन है, ये आपका शिक्षा है अगले हफ्ते, इस हफ्ते के लिए।
I hope you wrote down all the references.
मुझे पूरी आशा है आपने सारे वचनों को लिखा है, उन्हें फिर से पढ़िए अपने घरों में और उन पर मनन करिए और आप जयवंत ठहरेंगे।
Read them again at home and meditate. You be an overcomer, a conqueror, a victor.
और एक जयवंत और विजयी और एक ऐसा व्यक्ति जो विजयी है।
God bless you.
परमेश्वर आप सबको आशीष दे।
Amen.
आमीन।